चाय और चरित्र जब भी गिरते हैं दाग जरूर लगते हैं, इसीलिए अपना चरित्र हमेशा ऊंचा रखो और देने की भावना रखो। आना खुद ब खुद शुरू हो जाएगा, इज्जत भी और दौलत भी। माना के बीते हुए वक्त को बदला नहीं जा सकता, लेकिन भविष्य आपके हाथ में है। इसीलिए इरादे मजबूत कर लो, क्योंकि जिनके पास इरादे होते हैं उनके पास बहाने नहीं होते। दोस्तों, विकल्प बहुत मिलेंगे आपको रास्ता भटकाने के लिए, लेकिन याद रखिए एक संकल्प ही काफी है मंजिल तक जाने के लिए। अगर आप अकेले पड़ गए हैं तो कभी ये मत सोचो कि तुम अकेले हो, बल्कि ये सोचो कि तुम अकेले ही काफी हो। दोस्तों, मेहनत करने वाले व्यक्तियों से ही गलती की संभावना रहती है। कायरों की जिंदगी तो दूसरों की बुराई खोजने में ही कट जाती है। मायूस मत होना, वजूद तेरा छोटा नहीं, तू वो कर सकता है जो कभी किसी ने सोचा नहीं। दोस्तों, जो हारता है वही जीतने का मतलब जानता है, इसीलिए जीत कर दिखाओ उनको जो तुम्हारी हार का इंतजार कर रहे हैं। यही सार है, जो लक्ष्य में खो गया समझो वही सफल हो गया। अगर जिंदगी में सुकून पाना चाहते हो तो फोकस अपने काम पर करो, लोगों की बातों पर नहीं। आज बुरा है तो कल अच्छा भी आएगा, वक्त ही तो है, रुक थोड़ी जाएगा। लेकिन जब तक लोगों में अपना परिचय स्वयं देना पड़े, समझ लेना सफलता आपसे अभी दूर है। खुद को ये बात समझाना, वक्त ने फंसाया है लेकिन मैं परेशान नहीं, हालातों से हार जाऊं मैं वो इंसान नहीं। गलत का विरोध कीजिए, खुलकर विरोध कीजिए, क्योंकि इतिहास आवाज उठाने वालों का लिखा जाता है, तलवे चाटने वालों का नहीं। याद रखिए, बुरा वक्त है लेकिन ये बुरे लोगों से काफी बेहतर है, ये कुछ ना कुछ सिखाकर जरूर जाएगा। दोस्तों याद रखिए, लोग आपको नहीं बल्कि आपके अच्छे वक्त को अहमियत देते हैं। ये जिंदगी साइकिल जैसी है, चलते रहने के लिए बैलेंस बनाना बहुत जरूरी है। इसीलिए बैलेंस बनाइए, खुद का माइनस पॉइंट पता कीजिए, क्योंकि यही आपकी जिंदगी का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट होता है। और जिंदगी की परेशानियों से भागिए मत, क्योंकि अगर जिंदगी में परेशानियां ही नहीं होंगी तो खुशी की कीमत भी पता नहीं चलेगी। ये दुख केवल दिमाग की उपज है, जितना सोचोगे उतना बढ़ेगा। और दुख का सबसे बड़ा कारण है आपका गुरूर। ज्ञान और क्षमता को हमेशा अपना गुरु बनाना, अपना गुरूर नहीं। मुझे सब पता है, ये गलतफहमी इंसान को कभी आगे नहीं बढ़ने देती। दोस्तों, वक्त बदलते देर नहीं लगती। कल तक पैसों की हवा जिनको थी, आज उन्हें हवा के लिए भी पैसे देने पड़ रहे हैं। वीडियो के अंत में बस इतना कहना चाहूंगा, अगर आप उस इंसान की तलाश कर रहे हैं जो आपकी जिंदगी बदलने वाला है, तो आईने में खुद को देख लीजिए। और कभी दिल पर मत लेना अगर कोई आपको बुरा कहे, याद रखिए, ऐसा कोई इंसान नहीं बना जिसे हर शख्स अच्छा कहे। इसीलिए दुनिया में कुछ छोड़ना चाहते हो तो दूसरों से उम्मीद करना छोड़ दो, दूसरों की कही बुरी बातों को अपने दिमाग से निकाल दो। किसी ने क्या खूब कहा है, भूलने वाली सारी बातें याद हैं, इसीलिए जिंदगी में इतने विवाद हैं। तो आज के दिन कीजिए अपनी जिंदगी की एक नई शुरुआत, एक नई ऊर्जा के साथ, और समय निकालकर खबरी ऐप पर सुनिए मेरी आवाज में नई मोटिवेशनल कहानी जिसका शीर्षक है कबीर की पगड़ी। इस कहानी की Link मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, सुनिएगा जरूर, कुछ ना कुछ सीखने को जरूर मिलेगा। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, स्वस्थ रहिए। मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में जो आपके जीवन में सकारात्मक ऊर्जा को भर दे और आपको दिखाए एक सही दिशा। सुनते रहिए mann ki awaaz।